नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं Next9news। मध्य प्रदेश की अगर बात करी जाए तो shivraj singh chouhan को कांग्रेस ने बड़ा झटका दिया है। आपको बता दें कि सिंधी अगर समाज की बात करी जाए तो मध्य प्रदेश में इसकी संख्या एक लाख से ज्यादा है और बीते कुछ दिनों पहले सिंधी समाज की तरफ से जो बीजेपी की सरकार है उस पर ये कड़े और बड़े आरोप लगाए गए थे कि सिंधी समाज की उपेक्षा की जा रही है, यानी कि उनके जो तमाम मंत्री हैं, तमाम जो लोग हैं, उन्हें बीजेपी में जिस तरीके से शामिल किया जाना चाहिए या फिर सम्मान किया जाना चाहिए, वो सम्मान अब बीजेपी में नहीं मिल रहा है। सिंधी समाज को लेकर जो है वो इस बात की चर्चाएं की जाती थी कि आज से कई साल पहले से लेकर अब तक सिंधी समाज हमेशा बीजेपी के साथ रहता था, वोट देता था और कहीं ना कहीं जो कांग्रेस की हार होती थी या फिर बीजेपी की बड़ी जीत होती थी, इसमें सिंधी समाज का एक बड़ा तबका बीजेपी के साथ नजर आता था। लेकिन अब ये माना जा रहा है कि इस समाज के इस बड़े ऐलान के बाद कहीं ना कहीं कांग्रेस को बड़ा फायदा होगा, क्योंकि लगभग एक लाख से ज्यादा का जो वोट है वो सीधे तौर पर कांग्रेस के साथ ज्यादा हुआ, जाता हुआ नजर आएगा। ऐसे में अगर सियासी मायने देखें तो shivraj singh chouhan की मुश्किलें पहले ही बढ़ती हुई नजर आ रही थी। हमने आपको बताया था कि कैसे आदिवासी समाज की कहीं ना कहीं जो वन विभाग है उससे लड़ाई पहले भी जारी थी, अभी भी जारी है। हालांकि shivraj singh chouhan ने एक बड़ा पैकेज देकर उन्हें लुभाने की कोशिश की है। हालांकि ये भी देखना होगा कि चुनाव आते आते ये जो समाज है वो shivraj singh chouhan को वोट देगा या नहीं। इसके साथ साथ हमने आपको ये भी बताया था कि अगर बिजली कंपनियों की बात करी जाए तो उनकी तरफ से दलीलें पेश की गई थी कि बिजली की दरों में लगातार इजाफा हो रहा है और जिस तरह से लगातार सब्सिडी जो है वो कंपनियां दे रही हैं, सरकार दे रही है, वो नाकाफी है। तो अब क्या माना जाए कि कमलनाथ shivraj singh chouhan को एक बड़ा झटका देते हुए नजर आएंगे और ये झटका तब होगा जब कहीं ना कहीं, अ, दबाव जो है वो shivraj singh chouhan के ऊपर पहले ही काफी हो चुका है। संसदीय बोर्ड से उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है, उम्र उनकी आड़े आ रही है। और ये भी आपको बताते चले कि जिस तरीके से बीजेपी हर बार एक नया फॉर्मूला लेकर आती है, पहले चालीस प्रतिशत टिकटों को बांटने की बात कही गई थी, अब यह भी कहा जा रहा है कि जो मुख्यमंत्री बदलने का फैसला है वो बीजेपी लेती है और ये कमाल का सौदा जो है वो साबित होता है। तो क्या अगर बात करी जाए, अ, कांग्रेस की तरफ से, अ, जो है वो चुनौती shivraj singh chouhan को लगातार मिलती जा रही है, क्या सिंधी समाज का जो वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं shivraj singh chouhan के लिए घाटे का सौदा साबित होगा? कमेंट करके जरूर बताएगा अपनी राय। देखते रहिए Next9news। नमस्कार।